तो गाइस बीबी सेल से रिलेटेड ना काफ़ी सारे सवाल आए हुए हैं जिनके बारे आज की इस वीडियो में हम जो है बात करेंगे। सबसे पहला जो सवाल था वो ये था कि बीबी सेल जो है कौन सी डेट को स्टार्ट होगी और कौन सी डेट तक हमें जो है देखने को मिलेगी। और फाइनली दोस्तों यहाँ पर जो है डेट अब जो है कंफर्म हो चुकी है, काफ़ी बड़ी गुड न्यूज़ है। अब ये डेट कौन सी है ये आगे आपको मैं बताऊंगा, आप पूरी वीडियो बस जो है देखते रहो। दूसरा सवाल लोगों का ये था कि अगर हम बिग बिलियन सेल से आईफोन ऑर्डर करते हैं और जब हमारे पास आईफोन आता है, पार्सल आता है और बाई चांस उसके अंदर से साबुन की टिक्की निकल आती है या रोड़े पत्थर निकल आते हैं, तो ऐसी कंडीशन में हम जो है क्या कुछ कर सकते हैं। और तीसरा तीसरा सवाल लोगों का ये था कि भाई बिग बिलियन सेल में आईफोन्स इतने सस्ते क्यों होते हैं? क्या ये एक रिफर्बिश्ड आईफोन होते हैं जिनको एज ए ब्रांड न्यू कर कर बेचा जाता है, या इन आईफोन्स के इन आईफोन्स में जो इंटरनल कंपोनेंट्स होते हैं क्या वो किसी मतलब पुराने फ़ोन से उठाकर जो है इसमें लगाए जाते हैं जिस कर कर इसको सस्ते में सेल किया जाता है बिग बिलियन सेल में? काफ़ी लोगों ने ये चीज़ भी जो है पूछी है। तो ये तीनों सवाल का जवाब आपको जो है बिल्कुल क्लैरिटी के साथ दूंगा, पूरी वीडियो देखते रहो। और बिग बिलियन सेल में आईफोन्स के क्या कुछ प्राइस रहेंगे इस पर भी इस पर भी बात करेंगे। मैंने पूरी लिस्ट तैयार कर ली है, सब कुछ आगे आपको मैं बताऊंगा, तो पूरी वीडियो देखते रहो। पसंद आए तो लाइक भी जरूर कर देना। अब देखो, सबसे पहली बात पहली बात यहाँ पर ये कर लेते हैं कि भाई अगर आप बिग बिलियन सेल से आईफोन ऑर्डर करते हो और बाई चांस उसके अंदर कुछ और निकल आता तो ऐसी कंडीशन में आप क्या कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर जो है फ्लिपकार्ट ने जो है अपने इस चीज़ से बचने के लिए ना एक ओपन बॉक्स डिलीवरी जो है ऑप्शन यहाँ पर जो है ये शुरू कर दिया, कह लो ये फीचर जो है शुरू कर दिया है। अब होता क्या कि जब मान लीजिए अगर आपने बिग बिलियन सेल से अपना आईफोन ऑर्डर किया है, जब आपको जो फ्लिपकार्ट का जो डिलीवरी बॉय है वो जब आपको देने आएगा आपका आईफोन, तो वो आपसे ओटीपी मांगेगा। आपने ओटीपी नहीं देना क्योंकि आपके फ़ोन पर ओपन बॉक्स डिलीवरी वाला जो फीचर है वो इनेबल्ड है। उसमें आपने क्या करना है, बिग बिलियन सेल के सभी आईफोन्स, खासकर आईफोन पर ये फीचर इनेबल्ड होता है ओपन बॉक्स डिलीवरी डिलीवरी वाला। जब आप ऑर्डर करोगे ना तो वहाँ पर आपको जो है दिख जाएगा। अब इसमें क्या होता है कि जब आपका वो फ्लिपकार्ट का डिलीवरी बॉय आएगा तब वही जो है उस फ़ोन को, बॉक्स को ओपन करेगा और उसमें से आईफोन निकालेगा, बॉक्स को मतलब सारा वो अनबॉक्स करेगा और आपको आईफोन पकड़ा देगा। आप अच्छे से देखो, ऑन करो सारा, मतलब आगे पीछे से सारे फ़ोन का देखो कहीं से डेंट तो नहीं है, कहीं से स्क्रैचेस तो नहीं है, कहीं आपको कोई पुराना फ़ोन तो नहीं लग रहा, या ईएमआई चेकआउट करो इनके एप्पल के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर, मतलब अच्छे से पाँच दस मिनट लगाओ, संतुष्टि करो, उसके बाद आपने ओटीपी देना है। जब तक आप ओटीपी नहीं देते हो तब तक पूरी सारी गेम जो है आपके हाथ में है, आपके पैसे बचे हुए हैं। अगर आपने एक बार ओटीपी दे दिया उसके बाद भाई कुछ भी नहीं हो सकता। ओपन बॉक्स डिलीवरी का मतलब यही है, पहले आप अच्छे से चेकआउट कर लो, अपनी तसल्ली कर लो, उसके बाद आपने ओटीपी देना है। पहले अगर वो डिलीवरी बॉय ओटीपी मांगता है तो आपने बिल्कुल भी नहीं देना। तो फ्रॉड होने के चांसेस यहाँ पर ख़त्म ही हो जाते हैं कि साबुन की टिक्कियाँ निकल रही है या रोड़े पत्थर निकल रहे हैं, वो अलग ही मैटर हो जाता है। आपने ओटीपी देना ही नहीं है। जब तक आपने ओटीपी नहीं दिया तब तक आप बिल्कुल सेफ हो, सिक्योर हो, आपके पैसे कहीं नहीं जाएंगे।
दूसरा सवाल यहाँ पर लोगों का ये था कि भाई क्या ये एक रिफर्बिश्ड फ़ोन होते हैं जिनको एज ए ब्रांड न्यू कर कर बेचा जाता है या कंपोनेंट्स जो है किसी पुराने फ़ोन के लगाए जाते हैं। तो देखिए ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल एक ब्रांड न्यू आईफोन यहाँ पर जो एप्पल के एप्पल जो मैन्युफैक्चर करता है, कोई नकली आईफोन नहीं होता, ओरिजिनल आईफोन आपको दिया जाता है और एप्पल के स्टोर पर उसकी वारंटी भी आपको एक साल की मिलती है। अब देखिए जब भी अब अभी देखिए आईफोन फिफ्टीन लॉन्च हुआ है और जब भी कोई नया आईफोन लॉन्च होता है तो एप्पल वाले अपने सभी पुराने आईफोन्स के जो प्राइजेज़ होते हैं वो जो है काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप कर देते हैं। तो यहाँ पर जो है साल में एक बार बिग बिलियन सेल लगती है जिसमें ये जो है काफ़ी तगड़ी ऑफर देते हैं एप्पल वाले, या कोई भी ब्रांड ले लो वो ऑफर देते हैं। तो यहाँ पर ऐसा माइंड से बिल्कुल निकाल दो कि भाई पुराने कंपोनेंट्स लगे हुए हैं फ़ोन के अंदर या रिफर्बिश्ड फ़ोन है, ऐसा नहीं है, बिल्कुल ब्रांड न्यू आईफोन आपको मिलता है। लेकिन हमारी भी यहाँ पर जो है थोड़ी सी रहती है कि भी हमारे हमने भी अपनी आंखें खोल कर रखनी है। कोई देने आ रहा है, जब हमारा डिलीवरी बॉय हम फ्लिपकार्ट का डिलीवरी बॉय हमें आईफोन देने आ रहा है, पार्सल देने आ रहा है, तो हमने अच्छे से चेकआउट करना, ठीक है, ये चीज़ का ध्यान रखना। और अब यहाँ पर बात कर लेते हैं <clears throat> कि भाई ये डेट मतलब कि अपने को आईफोन या सॉरी आईफोन कह रहा हूँ, बिग बिलियन सेल जो है कब देखने को मिलेगी। तो देखिए यहाँ पर जो है नाइन्टी वन मोबाइल्स कर कर एक वेबसाइट है जिन्होंने यहाँ पर जो है क्लियर एक पोस्ट डाली है और उसमें जो है मेंशन किया हुआ किया हुआ है कि भाई जो अपनी बिग बिलियन सेल है ना वो थर्ड अक्टूबर से स्टार्ट होगी, थर्ड अक्टूबर से स्टार्ट होगी और टेंथ अक्टूबर तक जो है देखने को मिलेगी। तीन अक्टूबर से दस अक्टूबर तक अपने को बिग बिलियन सेल देखने को मिलेगी। और यहाँ पर इन्होंने जो ये डेट लिखी है बिल्कुल सही डेट लिखी है I think, क्योंकि नवरात्रों के आसपास ही जो है बिग बिलियन सेल हमें जो है देखने को मिलती है। और इवन इन्होंने यहाँ पर ओनली ये बिग बिलियन सेल नहीं बल्कि आगे जो बुनांजा सेल होती है, दिवाली सेल होती है, दशहरा सेल होती है, सारी सेल्स यहाँ पर इन्होंने डेट जो है मेंशन की हुई है। तो यहाँ पर जो है यहाँ से कंफर्म हो जाता है कि इनके पास सारी डेट्स हैं और इन्होंने यहाँ पर जो है पोस्ट डाली है ट्वेंटी और ट्वेंटी सॉरी बोल रहा हूँ थर्ड दिस थर्ड अक्टूबर से टेंथ अक्टूबर तक अपने को बिग बिलियन सेल जो है देखने को मिलेगी। तो ये होगी डेट की बात। अब फाइनली बात कर लेते हैं सभी आईफोन्स के प्राइजेस की, जो आपको खरीदना है वो आप प्राइजेस अच्छे से समझ लो। तो यहाँ पर जो है मैंने पूरी लिस्ट एक तैयार कर रखी है। तो सबसे पहले यहाँ पर आईफोन जो 11 है वो आपको जो है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के नियर अबाउट जो है मिल जाएगा, सिक्सटी फोर जी बी वाला वेरिएंट, और वन ट्वेंटी एट जी बी आपको जो है सताईस से अट्ठाईस हज़ार के नियर अबाउट जो है देखने को मिल जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पर आपको इस फ़ोन के लिए रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि एक तो ये जो डिस्प्ले है वो सेवन ट्वेंटी एच डी डिस्प्ले है, फुल एच डी डिस्प्ले नहीं है। दूसरा यहाँ पर जो है ये फोर जी सपोर्ट करता है, फाइव जी सपोर्ट नहीं करता है। ओवरऑल जो कैमराज हैं वो भी इतने ज़्यादा इंप्रूव्ड नहीं है, तो मेरा कहना यही है कि आप अगर सताईस अठाईस हज़ार रुपये खर्च भी रहे हो तो भाई इस फ़ोन की तरफ ना जाना, क्योंकि अभी की डेट में हमारे पूरे इंडिया में, ऑल ओवर इंडिया में जो है फाइव जी चल रहा है। आपको फाइव जी की कमी महसूस होगी। कल को फ़ोन सेल आउट करने जाओगे तो फाइव जी कर कर आपका फ़ोन जो है बहुत ज़्यादा कम प्राइस में जाएगा, क्योंकि फाइव जी सपोर्ट नहीं करता और हर किसी को आज की डेट में फाइव जी फ़ोन चाहिए। तो आईफोन इलेवन की तरफ ना जाना, आपको काफ़ी नेगेटिव चीज़ें जो है उस फ़ोन में देखने को मिलेंगी, आप पैसे भी खर्च दोगे और आपको मज़ा भी नहीं आएगा। उस उसके बाद जो है आईफोन ट्वेल्व की बात कर लेते हो तो आईफोन ट्वेल्व आपको जो है, एक चीज़ मैं आप पहले और बता देता हूँ, जो भी आप आईफोन खरीदोगे आपने one twenty eight G B खरीदना, सिक्सटी फोर जी बी ना खरीदना। आज की डेट में सभी ऐप्स जो है काफ़ी ज़्यादा हैवी हो चुकी हैं, आपके दो तीन महीने में जो है फ़ोन फुल हो जाएगा सिक्सटी फोर जी बी वाला, बाद में आपको प्रॉब्लम प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पर जो आईफोन ट्वेल्व आपको जो है चौंतीस से पैंतीस हज़ार के नियर अबाउट जो है देखने को मिल जाएगा, और हमने जो है वन ट्वेंटी एट जी बी खरीदना तो वो आपको जो है सैंतीस से अट्ठतीस हज़ार के नियर अबाउट जो है देखने को मिल जाएगा। अगर भाई आप सैंतीस अठत्तीस हज़ार रुपये खरीदने इतने पैसे लगाने जा रहे हो तो मेरे कहने पर थोड़े से पैसे और कर लेना, जैसे तैसे कर कर जो जुगाड़ कर लेना और iphone13 की तरफ चले जाना, क्योंकि ये फ़ोन आपको जो है बयालीस हज़ार तक का जो है आराम से मिल जाएगा। और बयालीस हज़ार में आपको one twenty eight G B वाला ही फ़ोन मिलेगा, क्योंकि थर्टीन iphone13 में जो है सिक्सटी फोर जी बी वाला वेरिएंट आता नहीं है, one twenty eight G B से स्टार्ट होता है। और ये फ़ोन सबसे ज़्यादा किलर होने वाला है, क्यों? क्योंकि इसमें जो है बैक जो कैमरे का डिज़ाइन है वो iphone15 का भी सेम है, 14 का भी सेम है और 13 का भी सेम है। तो किसी को जजमेंट नहीं होगी कि भाई आपने कौन सा फ़ोन जो है पकड़ा हुआ है। तीनों ही iphone13, 14 और 15 में ब्लैक कलर आते हैं, भाई आप ब्लैक कलर ले लेना, तो क्योंकि वाइट कलर भी मस्त लगता है, लेकिन वाइट 15 में इन्होंने इस बार लॉन्च ही नहीं किया, तो ब्लैक कलर हो गई, तो किसी को जजमेंट नहीं होने वाले कि भाई आपने 13, 14 या 15 पकड़ा हुआ है। तो काफ़ी मस्त है, बैक से लेटेस्ट डिज़ाइन आपको मिलता है, तो iphone13 आप जो है iphone13 की तरफ आप जो है जा सकते हो। उसके बाद iphone14 <clears throat> की बात कर लेते हैं, तो 14 आपको जो है 49 या 50 तक आराम से मिल जाएगा। अगर आपका पचास हज़ार तक का बजट है तो आप iphone14 उठा लेना, काफ़ी मतलब इम्प्रूव्ड है, कैमराज आपको अच्छे मिल जाते हैं थोड़े से, और बैटरी आपको थोड़ी सी इंप्रूव मिलेगी, बाकी बहुत ज़्यादा मतलब फ़र्क नहीं है इन दोनों ही फ़ोन में, लेकिन फिर भी अगर आपका बजट है तो आप 14 की तरफ ही जाना, काफ़ी मस्त फ़ोन है। और मेरा इस बार जो प्लान है वो है iphone14 प्लस लेने का। और प्राइस की बात करूँ तो भाई फिफ्टी सिक्स सेवन तक आ जाता है, और मुझे लग रहा है कि 48 या 48 से 60 तक जाएगा। अगर 48 तक आ गया तब भी मैं देख लूँगा, अगर 60 तक गया तो मैं नहीं लूँगा। बाकी देखते हैं। iphone14 प्लस जो है वो I think आपका जो है <clears throat> 48 से 60 तक जाएगा। और मेरे अंदर से जो आवाज़ आ रही है शायद हो सकता है अगर बहुत ज़्यादा अग्रेसिव प्राइस इन्होंने देनी हुई तो 56 भी दे सकते हैं, छप्पन हज़ार का, छप्पन छप्पन क्या बोलते हैं, I don't know, छप्पन हज़ार, फिफ्टी सिक्स लगा लो तो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड तक का आपको मिल जाएगा iphone14 प्लस। पर्पल कलर में मस्त लगता है भाई, मुझे लेने का वो वही लेने का जो है मन कर रहा था। वीडियो में आज की यही था, आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो देख लेने बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहें, मुस्कुराते रहें, अपना ख्याल रखें और जानवरों से प्यार करें।